नहीं रहे जाने माने उद्योगपति रतन टाटा, मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में हुआ निधन। छियासी साल की उम्र में ली अंतिम सांस, सुबह दस बजे से अंतिम दर्शन। रतन टाटा के निधन पर देश में शोक की लहर, पीएम मोदी समेत जानी मानी हस्तियों ने जताया शोक। पीएम बोले, रतन टाटा एक असाधारण इंसान और दूरदर्शी बिजनेस लीडर थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज लाओस रवाना होंगे। इक्कीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। दो दिवसीय दौरे के दौरान कई नेताओं से द्विपक्षीय मुलाकात भी करेंगे। जम्मू कश्मीर में जीत के बाद आज नेशनल कॉन्फ्रेंस की विधायक दल की बैठक। कल गठबंधन की बैठक में विधायक दल का नेता चुना जाएगा। नहीं रहे जाने माने उद्योगपति रतन टाटा, मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में हुआ निधन। छियासी साल की उम्र में ली अंतिम सांस, सुबह दस बजे से अंतिम दर्शन। रतन टाटा के निधन पर देश में शोक की लहर, पीएम मोदी समेत जानी मानी हस्तियों ने जताया शोक। पीएम बोले, रतन टाटा एक असाधारण इंसान और दूरदर्शी बिजनेस लीडर थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज लाओस रवाना होंगे। इक्कीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन में लेंगे हिस्सा। दो दिवसीय दौरे के दौरान कई नेताओं से द्विपक्षीय मुलाकात भी करेंगे। जम्मू कश्मीर में जीत के बाद आज नेशनल कॉन्फ्रेंस की विधायक दल की बैठक। कल गठबंधन की बैठक में विधायक दल का नेता चुना जाएगा।
ABP news आपको रखे आगे।